सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों, मैं आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं दोस्तों कि आप यदि bank of baroda में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों, एंड आप यदि अपने रुपये के इन्वेस्ट करके उसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है दोस्तों वो आप यदि हर महीना लेना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना होगा दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप bank of baroda में मंथली इनकम में आप अपने रुपये के कैसे इन्वेस्ट करके और आप कैसे हर महीना अपने इंटरेस्ट को आप अपने सेविंग अकाउंट में ले पाएंगे। दोस्तों सारा कुछ मैं आज की बताने वाला हूं दोस्तों। तो आपको करना है क्या है, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना होगा दोस्तों। आप यदि इस वीडियो को फुल वॉच करते हैं तो आप bank of baroda में एक अच्छा खासा इन्वेस्टर बन जाता बन सकते हैं। आप bank of baroda में एक अच्छा खासा इन्वेस्ट करके अच्छा खासा आप उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल कर सकते हैं दोस्तों। आपको करना क्या है, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। एंड दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो, जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए दोस्तों सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे bank of baroda में आप यदि मंथली इन्वेस्टमेंट कराना चाहते हैं मंथली रेट ऑफ इंटरेस्ट लेने के लिए, तो आपको करना है क्या दोस्तों, सबसे पहले आपको उस प्लान को आपको ढूंढना है जो कि सबसे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। तो दोस्तों आपको करना है क्या, यहाँ पे fixed deposit लेवल में आपको क्लिक करना है। fixed deposit में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका एफडी टेबल ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों अब आपको करना है क्या, आपको उस प्लान को ढूंढना है जो कि सबसे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट उसमें मिल रहा है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि सबसे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे मिल रहा है यहाँ पे दो साल से तीन साल। दोस्तों आप यदि दो साल से तीन साल तक आप यदि एफडी कराते हैं इस एफडी प्लान में, तो आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा, यानी कि जनरल पब्लिक को जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों वो मिलेगा 7.05% और सीनियर सिटीजन को मिलेगा 7.55%। सो दोस्तों एंड 7.55% एंड 7.05% में आप यदि इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, हर महीना आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो कितना मिलेगा। आप मान लीजिए एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो उसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको हर महीना कितना मिलेगा। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे मैं मंथली कैलकुलेटर ओपन करके मैं आप लोगों को समझाता हूँ अच्छे से। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे मैं मंथली कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ। सो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे मंथली कैलकुलेटर ओपन कर लिया। सो दोस्तों एंड मंथली कैलकुलेटर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे एक लाख रुपया लिख दिया, यानी कि आप जो इन्वेस्ट कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट अमाउंट एक लाख रुपया लिख दिया। एंड दोस्तों यहाँ पे इंटरेस्ट रेट यहाँ पे मैं पहले जनरल पब्लिक को दिखा रहा हूँ सेवन पॉइंट जीरो फाइव परसेंट के हिसाब से। तो दोस्तों यहाँ पे zero seven point zero five percent लिख दिया। लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि मंथली इनकम यानी कि आपको हर महीना जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा दोस्तों वो यहाँ पे आपको मिलेगा पाँच सौ सतासी रुपया पाँच पैसा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच सौ सतासी रुपया पाँच पैसा आपको बैंक रेट ऑफ इंटरेस्ट हर महीना दे देगा। तो दोस्तों एंड आपका मैच्योरिटी वैल्यू हो जाएगा एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ पचास रुपया। दोस्तों यहाँ पे एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ पचास रुपया आपका जो कि मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका आपका जनरल पब्लिक का। और आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं सीनियर सिटीजन का दिखा देता हूँ कि आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं 7.05% के जगह 7.75% कर देता हूँ। सो, दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आप यदि सीनियर सिटीजन हो और आप यदि Monthly Income कराते हैं bank of baroda में दोस्तों तो आपको जो हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों, यानी कि आपको जो हर महीना ब्याज मिलेगा आपको bank का तरफ से वो यहाँ पे मिलेगा छः सौ उनतीस रुपया आपको हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि आपका यदि आप एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं और आप सीनियर सिटीजन हो तो आपको जो हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो यहाँ पे एक सौ उनतीस रुपये छः सौ उनतीस रुपया आपको मिल जाएगा। एंड दोस्तों आपका जो मैच्योरिटी वैल्यू होगा दोस्तों वो यहाँ पे हो जाएगा आपका एक लाख बाईस हज़ार छः सौ पचास रुपया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक लाख बाईस हज़ार छः सौ पचास रुपया आपका मैच्योरिटी वैल्यू हो जाएगा। सो दोस्तों एंड ये हो गया आपका एक लाख के ऊपर। और आप मान लीजिए दो लाख रुपया इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको कितना मिलेगा दोस्तों यहाँ पे मैं दो लाख रुपया लिख के दिखा देता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आप यदि दो लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं और आप यदि जनरल पब्लिक हो दोस्तों तो आपका जो हर महीना Monthly Income होगा दोस्तों, यानी कि आपको bank जो हर महीना आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा दोस्तों वो यहाँ पे आपको देगा ग्यारह सौ पचहत्तर रुपया। आप यदि दो लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं bank of baroda में तो आपको हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट दोस्तों यहाँ पे ग्यारह सौ पचहत्तर रुपया मिल जाएगा। तो दोस्तों एंड आपका जो मैच्योरिटी वैल्यू होगा दोस्तों दो लाख के ऊपर वो हो जाएगा आपका दो लाख बयालीस हज़ार तीन सौ रुपया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दो लाख बयालीस हज़ार तीन सौ रुपया आपका मैच्योरिटी वैल्यू हो जाएगा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका जनरल पब्लिक के लिए। और आप यदि सीनियर सिटीजन है तो आपको कितना मिलेगा दोस्तों यहाँ पे मैं 7.05% के जगह में यहाँ पे मैं 7.55% लिख के दिखा देता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे 7.55% रेट ऑफ इंटरेस्ट कर दिया। दोस्तों आप यदि सीनियर सिटीजन हो और आप यदि bank of baroda में अपने रुपया के इन्वेस्ट कराना चाहते हैं दोस्तों दो लाख रुपया और दो लाख रुपया यदि इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों तो आपका जो हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों वो मिलेगा आपको बारह सौ अंठावन रुपया तैंतीस पैसा। दोस्तों आप यदि bank of baroda में अपने रुपया के इन्वेस्ट करते हैं तो आपको हर महीना बारह सौ अंठावन रुपया तैंतीस पैसा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों एंड आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका दो लाख पैंतालीस हज़ार तीन सौ रुपया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दो लाख पैंतालीस हज़ार तीन सौ आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका दो लाख रुपया। और मान लीजिए आप यदि पाँच लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना मिलेगा दोस्तों यहाँ पे मैं पाँच लाख रुपया लिख के दिखा देता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे पाँच लाख रुपया लिख दिया। और आप यदि जनरल पब्लिक हो दोस्तों, मान लीजिए आप यदि जनरल पब्लिक हो और आप यदि पाँच लाख रुपया इन्वेस्ट कर रहे हैं bank of baroda में दोस्तों तो आपको जो हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों वो यहाँ पे मिलेगा उनतीस सौ सैंतीस रुपया पचास पैसा। यानी कि दोस्तों आपको दो हज़ार नौ सौ सैंतीस रुपया पचास पैसा आपको हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा दोस्तों वो होगा यहाँ पे आपको छः लाख पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपया। दोस्तों आपका पाँच लाख रुपये के ऊपर में आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा छः लाख पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपया आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। सर दोस्तों एंड ये हो गया आपका जनरल पब्लिक के लिए। और आप यदि सीनियर सिटीजन है तो आपको कितना मिलेगा दोस्तों यहाँ पे मैं सीनियर सिटीजन का भी दिखा देता हूँ।
सो, दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे 7.75 परसेंट कर दिया हूँ। दोस्तों आप यदि सीनियर सिटीजन हो और आप यदि bank of baroda में Monthly Income कराना चाहते हैं दोस्तों, आप यदि पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं और आप यदि Monthly Income करना चाहते हैं तो आपका जो हर महीना Monthly Income होगा दोस्तों, यानी कि आपको जो bank हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा दोस्तों वो यहाँ पे आपको देगा तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपया तिरासी पैसा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपया तिरासी पैसा आपको हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों एंड आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा दोस्तों वो हो जाएगा यहाँ पे आपको आपका छः लाख तेरह हज़ार दो सौ पचास रुपया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं छः लाख तेरह हज़ार दो सौ पचास रुपया आपका हर आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। सो दोस्तों एंड ये हो गया आपका पाँच लाख का ऊपर में। और आप मान लीजिए नौ लाख रुपया इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं सबसे पहले पाँच लाख का जगह में यहाँ पे मैं नौ लाख रुपया लिख के दिखा देता हूँ। सो, दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे नौ लाख रुपया लिख दिया। और आप यदि मान लीजिए जनरल पब्लिक हो दोस्तों एंड आप यदि नौ लाख रुपया इन्वेस्ट करना चाहते हैं bank of baroda में तो आपको जो हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों वो यहाँ पे आपको पाँच हज़ार दो सौ सतासी रुपया पाँच पैसा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। यानी कि दोस्तों आपको जो bank of baroda की तरफ से नौ लाख रुपया का जो इंटरेस्ट आएगा हर महीना वो आपको यहाँ पे आपका bank में ढुक जाएगा पाँच हज़ार दो सौ सतासी रुपया पाँच पैसा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका Monthly Income एंड आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा दोस्तों दस लाख नब्बे हज़ार तीन सौ पचास रुपया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दस लाख नब्बे हज़ार तीन सौ पचास रुपया आपको मैच्योरिटी अमाउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका जनरल पब्लिक के लिए। और आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं सेवन पॉइंट फिफ्टी फाइव परसेंट लिख देता हूँ। सो दोस्तों एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे सेवन पॉइंट फिफ्टी फाइव परसेंट लिख दिया। दोस्तों आप यदि सीनियर सिटीजन हो दोस्तों तो आपको जो Monthly Income मिलेगा दोस्तों, यानी कि आपका हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मिलेगा दोस्तों वो यहाँ पे मिलेगा पाँच हज़ार छः सौ बासठ रुपया पाँच पैसा, यानी कि दोस्तों छप्पन सौ बासठ रुपया पाँच पैसा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा दोस्तों वो यहाँ पे आपका हो जाएगा ग्यारह लाख तीन हज़ार आठ सौ पचास रुपया। दोस्तों यहाँ पे ग्यारह लाख तीन हज़ार आठ सौ पचास रुपया आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका नौ लाख रुपया का ऊपर। और मान लीजिए आप यदि पंद्रह लाख रुपया इन्वेस्ट करेंगे तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं पंद्रह लाख रुपया लिख के दिखा देता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आप यदि जनरल पब्लिक हो दोस्तों एंड आप यदि bank of baroda में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों तो आपका जो Monthly Income होगा दोस्तों, यानी कि bank जो आपको हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा दोस्तों वो यहाँ पे आपको देगा आठ हज़ार आठ सौ बारह रुपया पाँच पैसा। दोस्तों यहाँ पे आठ हज़ार आठ सौ बारह रुपया पाँच पैसा आपको हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड ये हो गया आपका monthly income एंड आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट है दोस्तों वो आपको हो जाएगा अठारह लाख सत्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया। दोस्तों यहाँ पे आप यदि पंद्रह लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो यहाँ पे अठारह लाख सत्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका जनरल पब्लिक के लिए। और आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको कितना मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे मैं 7.55% कर देता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे 7.55% लिख दिया हूँ। 7.55% लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि आपका Monthly Income आ रहा है दोस्तों, यानी कि हर महीना जो आपको बैंक रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा वो यहाँ पे आपको देगा नौ हज़ार चार सौ सैंतीस रुपया पचास पैसा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं नौ हज़ार चार सौ सैंतीस रुपया पचास पैसा आपको मिल जाएगा। सो दोस्तों एंड आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा दोस्तों वो यहाँ पे हो जाएगा अठारह लाख उनचालीस हज़ार सात सौ पचास रुपया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अठारह लाख उनचालीस हज़ार सात सौ पचास रुपया आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। सो दोस्तों एंड ये हो गया आपका पंद्रह लाख रुपया। और आप मान लीजिए बीस लाख रुपया इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको कितना मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे आप bank फील्ड में आप बीस लाख रुपया इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप यदि पोस्ट ऑफिस में Monthly Income कराते हैं दोस्तों तो आपका सिंगल अकाउंट में पंद्रह लाख रुपया ही आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, उससे ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों बैंकिंग फील्ड में क्या है, आप चाहे जितना आप यहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, यहाँ पे तीस लाख रुपया भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, पचास लाख रुपया भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं होगा। सो दोस्तों एंड यहाँ पे मैं पंद्रह लाख का जगह में यहाँ पे मैं बीस लाख रुपया लिख देता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे 20 लाख रुपया लिख दिया हूँ। दोस्तों आप यदि जनरल पब्लिक हो दोस्तों एंड आप यदि 20 लाख रुपया इन्वेस्ट करना चाहते हैं bank of baroda में दोस्तों, तो आपको जो हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों वो मिलेगा यहाँ पे ग्यारह हज़ार सात सौ पचास रुपया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह हज़ार सात सौ पचास रुपया आपको हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा दोस्तों। एंड आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट है दोस्तों वो यहाँ पे हो जाएगा आपका चौबीस लाख तेईस हज़ार रुपया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं चौबीस लाख तेईस हज़ार रुपया आपका जो कि मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका जनरल पब्लिक के लिए। और आप यदि सीनियर सिटीजन है तो आपको कितना मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे मैं 7.55% लिख देता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे 7.55% लिख दिया। यानी कि दोस्तों आप यदि सीनियर सिटीजन हो और आप यदि bank of baroda में 20 लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों तो आपका जो हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों, यानी कि आपका हर महीना जो बैंक रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा आपको 20 लाख के ऊपर में वो देगा यहाँ पे आपको बारह हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपया तैंतीस पैसा। यानी कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका Monthly Income हो जाएगा बारह हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपया तैंतीस पैसा। एंड दोस्तों आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट है दोस्तों वो यहाँ पे हो जाएगा आपका चौबीस लाख तिरपन हज़ार रुपया। दोस्तों देख सकते हैं चौबीस लाख तिरपन हज़ार रुपया आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा। यानी कि दोस्तों आप यदि 20 लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा चौबीस लाख तिरपन हज़ार रुपया। दोस्तों देख सकते हैं जो कि bank of baroda ने कितना ज़्यादा हाई इंटरेस्ट दे रहा है Monthly Income यदि आप कराते हैं तो। सो दोस्तों यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा कि आप यदि bank of baroda में मंथली इनकम कराना चाहते हैं दोस्तों, monthly income में आप यदि एफडी कराना चाहते हैं तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा कि आप तीन साल के लिए इन्वेस्ट कीजिए। आप यदि तीन साल तक इन्वेस्ट यदि करते हैं दोस्तों तो आपका जो एक अच्छा खासा मैच्योरिटी अमाउंट देखने को मिलेगा और आपका हर महीना रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। सो दोस्तों एंड I hope आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था सो आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक comment शेयर करना, साथ ही साथ अभी तक जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।